आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं AAI ATC Result 2021 के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप सभी को यहाँ पर पता है कि AAI ATC की जो एग्ज़ाम थी, जो ऑनलाइन एग्ज़ाम थी, यहाँ पर 25 से लेकर 27 मार्च तक कराई गई थी, जिसमें कि काफ़ी सारे कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया था। पर दोस्तों यहाँ रिजल्ट कराए हुए लगभग दो से ढाई महीने हो चुके हैं, पर अभी तक जो है यहाँ पर AAITC की जो रिज़ल्ट है अभी तक डिक्लेयर नहीं की गई है। यानी कि दोस्तों अगर आप प्रीवियस ईयर की भी अगर आप देखेंगे रिज़ल्ट की प्रक्रिया, तो लगभग एग्ज़ाम होने के बाद एक महीना पंद्रह दिन के अंदर यहाँ पर जो है यहाँ पर जो आपकी रिज़ल्ट है वो डिक्लेयर कर दी जाती है। यानी कि दोस्तों इस बार यानी कि 2021 के अंदर यहाँ पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है एटीसी की जो रिक्वायरमेंट निकाली गई थी उसकी रिज़ल्ट में आखिर इतनी देरी क्यों हो रही है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं कि जैसा कि दोस्तों मैंने आपको रिसेंटली एक हफ्ते पहले मैंने आपको जो है इसकी कटऑफ के बारे में जो एनालिसिस कर कर आपको वीडियो दिया था, उसके अंदर काफ़ी सारे कैंडिडेट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर यहाँ पर दो से तीन महीने हो चुके हैं एग्ज़ाम को यहाँ कराए हुए, पर अभी तक जो है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने एटीसी की रिज़ल्ट को यहाँ पर डिक्लेयर नहीं किया गया है। आखिर क्या वजह है डिक्लेयर ना करने का लेकर? तो यहाँ पर दोस्तों आप जो भी एग्ज़ाम देख लीजिए, या मार्च में महीने में हुआ है चाहे अप्रैल के महीने में हुआ है, उन सभी की जो एग्ज़ाम है वो अभी तक जो है रिज़ल्ट पूरी तरह से प्रॉपरली यहाँ पर जो है उसके बारे में बताया नहीं गया है कि आखिर किस वजह के कारण आखिर यहाँ पर रिज़ल्ट की प्रक्रिया में देर हो रही है। क्योंकि कैंडिडेट्स इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा फर्स्ट टाइम हो रहा है कि रिज़ल्ट की प्रक्रिया में इतनी टाइम लग रही है। क्योंकि अगर आप रिसेंटली प्रीवियस ईयर भी चेक करते हैं या AITC की जो रिज़ल्ट थी उसके लगभग एक महीने के अंदर एग्ज़ाम होने के, यानी कि नवंबर में एग्ज़ाम हुई तो यहाँ पर जनवरी के अंदर जो है रिज़ल्ट जारी कर दिया जाता था। मिनिमम टाइम जो है लिया जाता था, मैक्सिमम टाइम जो लिया था एक महीने के अंदर ही रिज़ल्ट जारी कर दिया जाता था, उससे ज़्यादा टाइम लिया जाता था। पर यहाँ इस बार आपकी मार्च के महीने में एग्ज़ाम हुई, पर अभी तक जो है रिजल्ट की प्रक्रिया में आखिर इतनी देरी क्यों हो रही है, कैंडिडेट को इतना इंतजार क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि रिजल्ट आएगी, फिर आपकी डीवी होगी, फिर मेडिकल टेस्ट होगी, फिर आपकी इंटरव्यू होगी, फिर उसके उसके बाद जो है आपकी सिलेक्शन होगी। तो यहाँ पर आखिर रिजल्ट में क्यों देरी हो रही है, तो इस वीडियो को मैं आपको संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जब आपकी एग्ज़ाम निर्धारित कराएगी, जिसके अंदर एग्ज़ाम निर्धारित होने के बाद काफ़ी सारे शहरों में लॉकडाउन की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई, जिसके अंदर जो कर्मचारी थे वो संपूर्ण रूप से आ नहीं पा रहे थे। यानी कि जो रिक्रूटमेंट बोर्ड है यहाँ पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की, उनकी भी कर्मचारियों में कमी हुई, जिसके कारण रिजल्ट की प्रक्रिया पूरे तरह से स्थगित थी। जो काम थे वो पूरे तरह से बंद थे, जिसके कारण जो एग्ज़ाम की जो रिजल्ट थी उसमें कहीं ना कहीं देरी हो रही थी।
इस चीज़ को लेकर। पर यहाँ पर आप सभी को आपने एग्ज़ाम दिया है, जब तक रिजल्ट नहीं आएगी तब तक आगे की प्रक्रिया नहीं होगी, तब तक आगे की डेट्स नहीं आएगी, तब तक आपकी जो है आगे की पूरी प्रक्रिया हो भी नहीं सकती है। क्योंकि रिजल्ट ही से पता चलेगा कि इसके अंदर कितने कैंडिडेट जो है सेलेक्ट हुए हैं, इनकी डीवी होनी है, इनकी इंटरव्यू होनी है, तब वहाँ पर जाकर वो सेलेक्टेड होंगे। तो आखिर रिजल्ट में कब तक है और यहाँ पर जो है एयरपोर्ट जो है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया है वो एटीसी की रिजल्ट कब घोषणा करेगी। तो यहाँ पर दोस्तों जो पत्रिका रूप की जो पत्रिका न्यूज़ की जो अपडेट आ रही है उस पर यह बताया जा रहा है कि जो आपकी एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की जो रिजल्ट है, एटीसी की जो रिजल्ट है, वो जून के महीने में 50% चांस है। क्योंकि दोस्तों एक रिजल्ट को बनाने के लिए कम से कम यहाँ पर जो है रिजल्ट की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए एक महीने तो प्रॉपरली समय चाहिए होता है। लगभग यहाँ पर अगर आप देखें तो अनलॉक की प्रक्रिया खुलने के कारण जो कार्यालय हैं, जो विभागें हैं, जो रिक्रूटमेंट बोर्ड है, उसके अंदर 25 ही परसेंट यहाँ पर जो है कर्मचारियों को बुलाया जा रहा है जिनकी काफ़ी ज़रूरत है। या आप कह सकते हैं कि जो कर्मचारी एक दिन आ रहे हैं उसके बाद उन कर्मचारियों को छुट्टी देकर अगले कर्मचारी को बुलाया जा रहा है। तो इसके कारण कहीं ना कहीं जो है रिजल्ट की प्रक्रिया में देरी हो रही है। तो पर दोस्तों यहाँ पर वो बताया जा रहा है कि रिजल्ट की प्रक्रिया में देरी नहीं होगी, क्योंकि जो रिजल्ट की प्राथमिकता है रिक्रूटमेंट बोर्ड की वो जल्द से जल्द पूरे करेगी, तब कहीं ना कहीं जाकर आगे की प्रोसेस की पूरी की जाएगी। तो इसलिए दोस्तों भर्तियों को रोककर सबसे पहले आपकी रिजल्ट की प्रक्रिया पे काम की जा रही है कि कैंडिडेट्स को जल्द से जल्द जो है अपने परिणाम को यहाँ पर घोषित किया जाए, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट इस चीज़ को आस लगा के बैठे हैं कि हमारी इस बार सिलेक्शन होगी और हमारी यहाँ पर जो है रिक्रूटमेंट के अंदर यहाँ पर जॉब भी निर्धारित है। इस चीज़ को लेकर काफ़ी कैंडिडेट टेंशन में हैं, जिसके कारण जो है रिक्रूटमेंट बोर्ड चाहती है कि जल्द से जल्द जो है प्रोसेस पूरा किया जाए। पूरे कर्मचारियों के ना आने के कारण रिजल्ट में कहीं ना कहीं देरी हो रही है। पर तब भी दोस्तों मैं बता दूं, आपकी यहां पर जून के अंदर रिजल्ट की प्रक्रिया पूरी होनी यहां पर इम्पॉसिबल लग रही है, क्योंकि एग्जाम होने के बाद लॉकडाउन की प्रक्रिया स्टार्ट होने के कारण यहाँ पर जो है रिक्रूटमेंट बोर्ड है वो किसी वर्क पे काम नहीं कर पाई थी, जिसके कारण यहाँ पर समय लग रहा है। समय आपको एक महीना का यहाँ पर पूरा लग जाएगा। आप यह कह सकते हैं कि जून में नहीं तो जुलाई में आपको फर्स्ट वीक के अंदर रिजल्ट देखने को मिल सकता है। इससे पहले दोस्तों आपको नहीं मिल सकता है। जो भी अपडेट आती है हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट कर देते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और कमेंट कर कर जरूर बताइएगा कि आपको क्या लगता है कि जो airport authority of India India है वो आपकी रिजल्ट कब तक जारी कर देगी। तो जो भी आपकी कमेंट है वो कमेंट करके जरूर बताइएगा। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल study zone को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद।